हेलो बच्चो, आई यह स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, आज हम कर रहे हैं इस चाप्टर का सबसे इंपोर्टन और सबसे टाफेस कोर्शन, मिस्लेनियस का कोर्शन नमबर 10 यह दो कोशन मैंने आपको हमख में दीते हैं and I believe कि आपने इसे खुद बखुद कर लिया होगा, ना करो तो कॉमें सेक्शन में इको बताना कोशन 10 के है, find sin x by 2, cos x by 2 and tan x by 2, again sin x by 2, cos x by 2 and tan x by 2 निकलना है sin x है 1 by 4, okay, x in second quadrant, x second quadrant में है तो sin x मेरा 1 by 4 है, x second quadrant में, second कहां से कहां तक होता है 90 से 180, एक छोटा सा point, हो सकता आपके teachers आपको 90 ना लिखवा के यस तरह ना लिखवा के इस तरह लिखवाते हो, 5 by 2 से 5, तो दोनों का meaning same है and अगर आपके school teachers इसी इसको prefer करे, then I would suggest कि please, इसे करना, तब samsung के तरीका मत करना, anyways x second quadrant में, यानि x कहां से कहां तक है, 90 से 180, बिटा मैं इस तरह लिखता हूं कि यह ज़्यादा comfortable रहते है बच्चों को, अब निकानना क्या है, tan x by 2, pos x by 2, tan x by 2, लगाओ step 1, step number 1, क्या था, सबसे पहला काम, x by 2 निकालेंगे, तो x by 2 क्या हो जाएगा, half करने, 90 by 2, 180 by 2, कितना हो गया, 45, x by 2 and 90, step number 2, निकालो, cos x, sin square x plus cos square x is equal to 1, cos square x क्या होगा, 1 minus sin square x, cos square x, 1 minus 1 by 4 का whole square, सो cos square x क्यों होगा, 15 by 16, सो cos x क्यों होगा, plus minus root 15 by 16, अब सवाल है कि plus या minus, x कौन से कॉर्ण में था, x lies in second quadrant, और हम जानते हैं, second quadrant में कौन कौन से positive होते हैं, after school to college, second में होता है, sin और cos sec, तो cos क्या होगा, negative, cos x is minus root 15 by 4, अब cos x आ गया, step 3, formula यूज़ करना है, cos 2 theta का, cos 2 theta, 2 cos square theta minus 1, यहां कर दो theta, left में करा theta, तो right में होगा, क्या मेरे बेटा, cos square theta by 2, तो अगर, लिखुँगा में, x, cos x लिखूद, तो x by 2 का आएगा, left या right, automatically right में, left में लिखुँगा, cos x, यहां देगा, 2 cos square x by 2, minus 1, इसे इदा shift कर दो, 1 plus cos x, is equals to 2 cos per x by 2, value dollar 1 minus, root 15 by 4, 2 cos square x by 2, LCM 4 minus root 15 by 4, 2 cos square x by 2, 2 divided में, तो cos square x by 2 is, 4 minus root 15 by 8, अब cos x क्यों हो जाएगा, cos x by 2 is, plus minus root में, 4 minus root 15 by 8, अगर, x by 2 लाई कर रहे है, cos quadrant में, x by 2 लाई जिन, cos quadrant, अब लाई जाएगा, cos x क्या आवा, first में तो, सभी positive जाएगा, cos x by 2 is, root, 4 minus, root 15 by 8, एक छोटा सा पॉइंट, मैं दो लोग को separate लिख सकता हूँ, क्योंकि हमार को पता है, गर root a y b हो, तो वो बनता है, root a y root b के एक वज़, तो cos x by 2 क्या होगा, root में, 4 minus root 15, upon root 8, ऐसा ऐसले लिखा कि, root 8 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 root 2, तो क्या होजएगा मेरा ये, 4 minus root 15, upon में, 2 root 2, राइट, अब चाहूँ तो मैं इस root को अलग कर सकता हूँ, चाहूँ तो ऐसे भी रहने दे सकता हूँ, रैशनलाइज करना कर दे, या करी देते हैं, ठीक है, यहां रैशनलाइज कर देंगे, denominator से root हटाएंगे, हटाने के लिए, root 2 by root 2 से multiply, कुछ बच्चे यां confuse होते हैं, कि सर, root 2 by root 2 क्यों, बेटा, गर माल लो, 1 by root 2 है, तो रैशनलाइज के लिए, root 2 by root 2, let's say, मेरा 1 by 3 root 2 है, तो रैशनलाइज के लिए, root 2 by root 2 ही चलेगा, क्यों, में को दूसरा नंबर कब लगाना है, अगर यहां बीच में, plus या, minus होता, तो हम यहां लिखते, 3 minus, जान अखना, अगर single term है, one term, one term यानि, यह एक साथ है, 3 root 2 है, तो रैशनलाइज के लिए, root वाले नंबर से, multiply and divide करिए, पर क्या बन जाएगा, यह हो जाएगा, मेरा root में, 8 minus, root, 8 minus, 2 root 15, by 4, इसको यह समझने अश्क लिए बता दू, कैसे, जब 2 root माले multiply हो, यह रूट A, into root B, A की root हो जाता है, root A, B, सेम यहाँ पर, यह 2 अंदर इन सब से multiply हो गया, अब मेरा cos आ गया, निकाल लो sin, sin square x by 2, plus cos square x by 2, this goes to 1, so sin square x by 2 की value, 1 minus cos square x by 2, 1 minus, डालो value, मैं सी जाना, यह यह वाली value पूट करूँगा, क्योंकि यह थोड़ी calculation करने में असान है, 1 minus, 4 minus root 15 upon me, 8 का whole square, sin square x by 2 क्या हो जाएगा, 1 minus, bracket, 4 minus root 15 upon me, 8, L sim कर दो, 8 minus 4 plus root 15, upon 8, तो sin square x by 2 की value क्या होगी, 4 plus root 15 upon me, 8, now sin x by 2 क्या हो जाएगा, root में 4 plus root 15 upon me, 8, और root 8 को क्या कर देंगे, लिख देंगे हम क्या, 2 root 2, 4 plus root 15 upon me, 2 root 2, rationalize, root 2 by root 2 से, क्या हो जाएगा ये, root के इंदर, 8 plus 2 root 15 upon me, 4, right, अब निकाल लो tan, tan कर से निकालता है, tan x by 2, sin x by 2 upon, cos x by 2, देखो, मैं sin के लिए value, sin और cos के लिए, ये वाली value प्रिक करूंगा, sin के लिए कौन सी वाली, ये वाली, क्यूंकि calculation करने में ज़्यादा असान है, so root 4 plus root 15 by 8, upon root, 4 minus, root 15 by 8, ये सारा एक ही root में हो जाएगा, 4 plus root 15 upon 8, 4 minus root 15 upon 8, 8th street cancel, बजगे रूट में, 4 plus root 15, upon 4 minus, root 15, अब क्या करते हैंगा, rationalize, कैसे अब यहाँ rationalize कैसे करते हैं, देखो पिटा, एक ही root है न, तो क्या करें, root के अंदर ही, 4 plus root 15, upon 4 plus root 15, उपर बन गया, 4 plus root 15 का, whole square, नीचे, a square minus b square, a minus b, a plus b, a square minus b square, इस पूरे पर root लगा हुए, क्या बना, ये तो हो गया, 4 plus root 15 का, whole square, नीचे, 16 minus 15, that is 1, square से root कर जाएगा, कितना देगा, 4 plus root 15, ये answer आएगा मेरा, करिए से note, इसके बाद हम चलेंगे, आगे 2 question है, बस फिर खतम, जो एगाँ, जागा हमाँ, प्राट ये prototypes, बस हमाँ category, ये रजीचे, आएग